नमस्कार दोस्तों, मैं रीना आपके अपने channel Reena kitchen recipe and blog से स्वागत करती हूँ। तो आज है सावन का दूसरा सोमवार और आज खास दिन यह भी है कि आज है अमावस्या। तो सोमवती अमावस्या के दिन क्या खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए, इस वीडियो में आपको दी जाएगी पूरी जानकारी। अगर आप इस दिन व्रत रखते हैं तो सोमवती व्रत के दिन धान, पान, हल्दी, सिंदूर और काफ़ी चीज़ें हैं जिनका आप दान कर सकते हैं। इस दिन पितरों का तर्पण किया जाता है, सुपारी की भंवरी दी जाती है और इस दिन सभी लोग अपने अपने हिसाब से फल, मिठाई, सुहाग के खाने की सामग्री इत्यादि ये सब आप चीज़ भंवरी लगाते हैं, यही सारी चीज़ें खाई जाती हैं। तो सोमवती अमावस्या के दिन बहुत ही खास माना जाता है क्योंकि इस दिन अमावस्या के दिन आपको भूल कर भी मांस मदिरा को घर में नहीं लाना चाहिए क्योंकि अशुभ माना जाता है। प्याज, लहसुन, मांस मदिरा का सेवन बिल्कुल नहीं करना चाहिए क्योंकि इससे पितर नाराज़ होते हैं। आप इस दिन लौकी, खीरा, चना, जीरा, सरसों के साग का भी सेवन ना करें जो कि वेज सब्जियों में आता है। नॉन वेज में तो आपको बता ही दिया है और वेज सब्जियों में इन सब चीज़ों का सेवन बिल्कुल भी ना करें। साथ ही साथ आप सोमवती अमावस्या का व्रत रखते हैं तो नमक का सेवन बिल्कुल ना करें और इसमें सवा मन और सवा किलो से ही आप व्रत को प्रारंभ कर सकते हैं। जब भी आप व्रत स्टार्ट करें तो आप सवा मन नमक से प्रारंभ करें। नमक को लेकर ही सबसे पहले व्रत को आप प्रारंभ कर सकते हैं अगर आपने पहली बार व्रत रखा है। इसके साथ ही फिर आप धीरे धीरे कोई भी चीज़ जैसे सवा मन गेहूं दान कर सकते हैं, सवा मन कोई भी सब्जी दान कर सकते हैं, सवा मन आप कोई फ्रूट दान कर सकते हैं, सवा किलो कुछ भी आप दान कर सकते हैं। अगर आप बिस्किट वगैरह बच्चों को बांटना चाहते हैं, लेकिन अगर आप कोई भी चीज़ बांटें तो या तो बच्चों को बांटें या फिर कोई सुहागिन महिला है उनको आप दे सकते हैं। तो ये थी खास जानकारी आपके लिए। वीडियो अगर आपको थोड़ा सा भी रोचक लगा हो तो नीचे एक लाइक का बटन है तो इसे प्लीज़ लाइक करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिए। तो ये थी खास जानकारी आपके लिए। हरे कृष्णा।